हेलो स्टूडेंट, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल RPSC ADDA पर। गाइस, वैसे तो काफी सारे वीडियोस हम लोगों ने बना रखे हैं, लेकिन हमेशा हमारा प्रयास ही रहता है कि विद्यार्थी अपनी तैयारी में लगा रहे, कहीं भी उसकी तैयारी में ब्रेक नहीं हो, वो हताश निराश नहीं हो, ये सोचे कि वैकेंसी नहीं आ रही है, नहीं आ रही है। यही विद्यार्थी सोच भी रहे थे एएसओ के लिए ये वैकेंसी जो है वो नहीं आएगी, हालांकि एग्जाम डेट बाद में है, लेकिन फिर भी नोटिफिकेशन तो आ चुका है ना, तो ये भर्ती भी आएगी। और अभी हमने कुछ दिन पहले ही एक वीडियो बनाया था, ये वीडियो आप जानते ही हैं, ये देखिए हमने वीडियो बनाया था और ये कहा था कि लेटेस्ट अपडेट में ये जो वैकेंसी है ये बहुत जल्दी आने वाली है, और गौतम कुमार दत्त जी ने घोषणा करी थी, उसी के बेसिस पे वही प्रक्रिया और आगे बढ़ी है, वही वीडियो बार बार रिपीट नहीं हो रहा है। अब एक प्रक्रिया और आगे बढ़ी है, एक और गुड न्यूज है, और हमको अब ऐसा लगता है कि इस महीने के अंत में या फिर अगले महीने के मिड से पहले ये वैकेंसी आपके सामने बहुत जल्दी होने वाली है। तो Rajasthan sahkari bank bharti अपने आप में बहुत बड़ी भर्ती है, अलग-अलग पोस्ट पे वैकेंसी होने वाली है, इसमें बैंकिंग असिस्टेंट एक बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। तो चलिए गाइज, आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अगर आप इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी के लिए हम लोगों ने एक WhatsApp कम्युनिटी जो है वो बना दी है, जो वो इनमें वही विद्यार्थी हैं जो इस एग्जाम की पर्टिकुलर प्रिपरेशन कर रहे हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इसमें हम लोग आपको रेगुलर बेसिस पे प्रैक्टिस सेशन जो है वो भेजते रहते हैं, एमसीक्यू नोट्स आपको मिल जाते हैं, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर हमको मिले वो भी हम लोग शेयर कर देंगे। अच्छी बात यह है कि चैट इसमें ओपन रहती है, तो आप कभी भी आके इसमें आपस में बात कर सकते हैं, डाउट डिस्कस कर सकते हैं। ये वीडियो हमने बनाया ही था और आपको सूचना दी थी, अब उसी कड़ी में हम लोग और आगे बढ़ रहे हैं। क्या सूचना है आज की, देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं गाइज, अगर आप इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, तो इस एग्जाम में अकाउंटेंसी का रोल, कॉमर्स की बात करें तो अकाउंटेंसी का रोल सबसे इंपॉर्टेंट है। इसलिए हम लोगों ने हमारी एप्लीकेशन में विद्यार्थियों की डिमांड थी कि सर अकाउंट्स का, फाइनेंशियल अकाउंटिंग का कोई ब्रह्मास्त्र हमको दो जहां पे हम लोग अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे से कर सकें। इसलिए हमने आपके लिए एक अभ्यास फाइनेंशियल अकाउंटिंग का जो कोर्स है वो लॉन्च कर दिया है। तो जैसे ही आप हमारे स्टोर में जाएंगे, स्टोर में जाके फाइनेंशियल अकाउंटिंग लिखेंगे या हिंदी में अभ्यास लिखेंगे, अलग-अलग टेस्ट आएंगे, सीधा फाइनेंशियल अकाउंटिंग लिखेंगे तो ये टेस्ट आपको मिल जाएगा। इस टेस्ट में क्या देने वाले हैं हम लोग आपको, जितने भी अकाउंटेंसी के आपके चैप्टर्स हैं, अलग-अलग लगभग 15 चैप्टर्स हैं, तो हर चैप्टर के 100 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो टेस्ट पोर्टल में मिलेंगे। टेस्ट पोर्टल कैसा है, इस प्रकार से एक टेस्ट पोर्टल आपको मिलेगा। इस प्रकार से देखिए क्वेश्चन अपलोड होगा, ऑप्शन होंगे और आपको वहां पर टिक करना होगा, और ये पूरा 100 मार्क्स का एक क्वेश्चन जो है वो पेपर आपका होने वाला है। हमने इसमें इन जनरल जो है वो, क्योंकि सारे एग्जाम्स को हमको ध्यान रखना था, तो 0.25 इसमें हमने नेगेटिव मार्किंग रखी है। तो हर चैप्टर का जब आप 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस चैप्टर में कितनी आपकी कमांड है, कितनी और ज्यादा आपको मेहनत करने की जो है वो आवश्यकता है। तो ये कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है आपके लिए, आप देख लेना। लगभग लगभग 15 चैप्टर हैं, हर चैप्टर के लगभग 50 60 70 क्वेश्चन तो हमने अपलोड कर दिए हैं, कुछ और बाकी है जिस पे भी काम चल रहा है वो अपलोड हो जाएंगे। तो लगभग लगभग आपको 1500 एमसीक्यूज जो है वो अवेलेबल हो रहे हैं। प्राइस भी हमने इसकी ज्यादा नहीं रखी है ताकि अभी सभी स्टूडेंट जो है वो इसको अवेल कर पाए। हमने इसकी जो प्राइस रखी है वो मात्र वन डबल नाइन रखी है। ओके, तो मात्र वन डबल नाइन में 1500 एमसीक्यूज अगर आपको मिलते हैं प्रैक्टिस करने के लिए तो मुझे नहीं लगता इससे बेटर कुछ हो सकता है। और हर चैप्टर के हमने क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर डाल दिए हैं, पार्टनरशिप, सब्सिडरी बुक, लेजर, और ये हिंदी मीडियम की है। अभी हमने जो लॉन्च करी है वो हिंदी मीडियम की है, तीन चार दिनों में ये इंग्लिश मीडियम की भी जो है वो लॉन्च हो जाएगी। आप देखिए rectification, final account, NPO, journal, cash book, है ना, ये स्पेसिफिक हमने उनके लिए लॉन्च नहीं करी है, कोऑपरेटिव के लिए, ये हमने कंप्लीट फाइनेंशियल अकाउंटिंग की एक टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी है। आप देखिए आपका सिलेबस क्या है, उस सिलेबस के हिसाब से जो भी टॉपिक आपके सिलेबस में है उसकी प्रैक्टिस आप आराम से कर लीजिए। अब आइए आते हैं मुद्दे पे। ये एक न्यूज जो है वो आई थी, आप देख सकते हैं, है ना, यहां पे एक लिंक जो है वो हम लोगों को मिला था, और लिंक किसका है आप ध्यान से देखिएगा। सहकारी मंत्री ने घोषणा करी थी, ये तो वीडियो हमने लास्ट बनाया ही था, और उन्हीं का सकारात्मक असर है, सहकारी बैंकों में जल्द नहीं भर्ती होगी। वित्त विभाग ने अभ्यर्थियों से परीक्षा शुल्क वसूलने की स्वीकृति दे दी है यहां पे। तो ये घोषणा की गई तो उसके बारे में लिखा हुआ है। सहकारिता विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार सहकारी बैंकों में विभिन्न संवर्ग के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती की पत्रावली परीक्षा शुल्क पर मार्गदर्शन के लिए लंबे समय से लंबित पड़ी हुई थी और पूर्ववर्ती गहलोत सरकार के द्वारा राज्य में सहकारी नौकरी के लिए आयोजित होने वाली विभिन्न परीक्षाओं में परीक्षा शुल्क के बोझ से मुक्ति देते हुए जो है वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन का जो रूल है वो बनाया था। अब सहकारी बैंकों में होने वाली सीधी भर्ती को लेकर राजस्थान सहकारी भर्ती बोर्ड की ओर से मार्गदर्शन मांगे जाने पर वित्त विभाग ने परीक्षा के आयोजन के लिए उस समय भर्ती बोर्ड की डिमांड के अनुसार 14 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी थी ताकि अभ्यर्थियों से परीक्षा का कोई शुल्क नहीं दिया गया। आप जानते हैं वन टाइम रजिस्ट्रेशन फीस जो है वो आई थी। बाद में अत्यधिक अभ्यर्थियों की संभावना जताते हुए सहकारी भर्ती बोर्ड द्वारा पुनः पत्रावली वित्त विभाग को प्रेषित कर 90 करोड़ रुपए से अधिक की डिमांड की गई थी, जिसके बाद से ये जो है वो लंबित रही थी, लेकिन अब ये लंबित नहीं है।
जैसे ही घोषणा करी है, सहकारी विभाग हरकत में आ गया है और वित्त विभाग से सीधा संपर्क साधा गया है। वित्त विभाग द्वारा गत सप्ताह ही अभ्यर्थियों से परीक्षा शुल्क वसूल कर परीक्षा आयोजित करने की स्वीकृति प्रदान की गई है। परीक्षा शुल्क की ध्यान दीजिएगा, परीक्षा आयोजित करने की स्वीकृति प्रदान की गई है। अब परीक्षा के आयोजन की ज़िम्मेदारी तीन सदस्यीय राजस्थान सहकारी बोर्ड पर आ गई है। सहकारी विभाग विभाग के प्रधान कार्यालय में पदस्थ अतिरिक्त रजिस्ट्रार प्रथम, भर्ती बोर्ड के प्रधान अध्यक्ष, रायसेन के निदेशक पदेन सचिव हैं। बस ये आपको दे रखा है, बाकी और मेरे हिसाब से कोई भी इंफॉर्मेशन काम की नहीं है। जो पोस्ट आई थी वो हम जानते ही हैं कि जो पोस्ट आई थी वो basically senior manager, manager banking सहायक और कंप्यूटर प्रोग्राम के लिए जो है वो ये भर्ती जो है वो आई थी। 18 से 40 ईयर इसमें जो है वो एज है। ओके गाइस, तो मुझे लगता है आपको और अभी यहां से डिटेल जो है वो पता चल गई होगी कि ये भर्ती जो है वो बहुत जल्दी आने वाली है। हमारी तरफ से इसका कंप्लीट कोर्स करवा दिया गया है, कंप्लीट कोऑपरेटिव एक्ट करवा दिया गया है, कंप्लीट अकाउंटिंग करवा दी गई है, सब कुछ अवेलेबल करवा दिया गया है हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा। रिजल्ट आप जानते ही हैं कि अभी तक हम लोग कॉमर्स के क्षेत्र में 300 से भी ज्यादा रिजल्ट जो है वो दे चुके हैं। इस बार डेफिनेटली कोऑपरेटिव में भी झंडा गाड़ने को हम लोग तैयार हैं। बहुत कम प्राइस मैंने इसकी रखी हुई है क्योंकि वैकेंसी काफी समय समय से लंबित थी। जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाता है ये फीस जो है वो काफी ज्यादा बढ़ा दी जाएगी। अभी फीस काफी कम रखी हुई है। जो कोर्स है वो आपको बाइलिंगुअल मिलेगा, वीडियोस मिलेंगे, एमसीक्यू मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा ताकि आपको कहीं भी और जाने की आवश्यकता नहीं होगी। कोई डाउट है, कोई समस्या है तो इस नंबर पे आप हमें कॉल या मैसेज करके अपनी इंक्वायरी को जनरेट कर सकते हैं। टेलीग्राम पे रेगुलर बेसिस पे हम लोग आपकी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन डाल रहे हैं ताकि आप घर बैठे अपनी तैयारी को जज कर पाए। बाकी अभ्यास टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च कर दी है, उसको आप सर्च कर सकते हैं। कॉमर्स के स्टूडेंट है, पहली बार इस यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि एक भी इंपॉर्टेंट वीडियो, कॉमर्स की हर एक वीडियो जो भी वैकेंसीज आती है उनका नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो, ताकि आपकी सरकारी नौकरी का जो सपना है वो पूरा हो सके। तो मेरे साथ में इस सेशन में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. फिर से मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।